Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे जीके के बहुत ही शानदार प्रश्न जो कि आपके jbt entrance exam या फिर deled entrance exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी कर दें। और दोस्तों अगर आप डिटेल में HP GK पढ़ना चाहते हैं तो हम अब सीरीज़ शुरू कर रहे हैं। HP GK को डिटेल में हम डिस्कस करेंगे थ्योरी वाइज। तो river system of Himachal Pradesh जो है उस पर एक बहुत ही शानदार वीडियो आने वाला है। तो दोस्तों अगर आप डिटेल में HP GK पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है? तो ऑप्शन है पाकिस्तान, बांग्लादेश, चीन या फिर म्यांमार। तो आपको बताना है दोस्तों कि भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए। और अगर दोस्तों आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना और फिर आपको वहां इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो बात करें दोस्तों भारत की सबसे लंबी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है वो लगती है बांग्लादेश के साथ। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कितने किलोमीटर की बाउंड्री लगती है? तो ये लगती है दोस्तों चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री जो है वो बांग्लादेश के साथ लगती है। और बात करें दूसरे नंबर पर, तो दूसरे नंबर पर दोस्तों चीन का स्थान है जो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है। और उसके बाद आता है दोस्तों पाकिस्तान जो करता है तीन हज़ार तीन सौ तेईस वर्ग किलोमीटर। तो आपने ये मेन जो तीन हैं याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इराक की राजधानी क्या है? तो आपको बताना है दोस्तों जो इराक कंट्री है उसकी राजधानी आपको बतानी है। ऑप्शन है तेहरान, अस्ताना, जेरूसलम, बगदाद। तो आपको बताना है जो इराक है ये किसकी राजधानी है। तो दोस्तों इराक जो है ये इसकी जो राजधानी है, सॉरी इराक की राजधानी आपको बतानी है। तो इराक की जो राजधानी है वो है दोस्तों ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, बगदाद जो है वो इराक की राजधानी है। तो दोस्तों इराक और ईरान में काफ़ी कन्फ्यूज़न होता है। तो इराक की राजधानी जो है वो है बगदाद और ईरान की जो राजधानी है वो है तेहरान। और बात करें दोस्तों जेरूसलम की, तो ये किसकी कैपिटल है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समवर्ती सूची का विषय हमारे संविधान में किस देश के संविधान से लिया गया है? तो दोस्तों आपको पता होगा जो हमारा संविधान है वो अलग-अलग देशों से लिया गया है, यानी कि सभी अलग-अलग देशों के संविधान से अलग-अलग चीज़ें ली गई है। तो यहाँ पर पूछा है समवर्ती सूची। अगर आपको समवर्ती सूची के बारे में जानकारी नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ। समवर्ती सूची जो है, जैसे दोस्तों आपको पता होगा हमारे संविधान में बारह प्रमुख अनुसूचियाँ हैं, जिनमें से जो सेवन्थ जो शेड्यूल है यानी कि सातवीं जो अनुसूची है उसमें जो शक्तियां हैं उनको केंद्र और राज्यों में विभाजित किया गया है। तो उसमें मुख्यतः तीन सूचियां रखी गई हैं, एक है संघ सूची, दूसरी है राज्य सूची और एक है समवर्ती सूची। समवर्ती सूची ऐसी सूची है जिस पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकते हैं। तो ये जो दोस्तों विषय लिया गया है यह ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। तो दोस्तों इससे जुड़ी आपने इतनी बातें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट मैदान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों आपको पता होगा जो दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट का मैदान है वो अब हमारे भारत में है और उसका नाम जो बदलकर रख दिया गया है वो रखा गया है Narendra Modi stadium. Option D सही हो जाएगा। और बात करें इस स्टेडियम की तो कहाँ है ये स्टेडियम? तो दोस्तों यह है गुजरात के अहमदाबाद में। पहले इसका नाम जो था वो था मोटेरा स्टेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के प्रथम राष्ट्रपति का क्या नाम था? तो आपको बताना है भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम। तो काफ़ी आसान प्रश्न है। तो भारत के जो प्रथम फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे वो थे दोस्तों doctor Rajendra Prasad. Option B सही हो जाएगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। जब दोस्तों जो संविधान सभा थी उसकी अंतिम बैठक हुई थी 24 जनवरी 1950 को, तो उसी समय जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है इनको भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुन लिया गया था। और बात करें राजेंद्र प्रसाद की तो दोस्तों ये दो बार भारत के राष्ट्रपति रहे थे और ये एकमात्र राष्ट्रपति हैं जिन्होंने दो बार राष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर ये दो बार रहे और सबसे लंबा कार्यकाल राष्ट्रपति पद का इन्हीं का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में कौन सा पेड़ है? तो आपने आरबीआई का लोगो दोस्तों देखा होगा, जो आरबीआई का लोगो है तो आपको बताना है उसमें जो पेड़ है वो कौन सा पेड़ है। तो दोस्तों वो जो पेड़ है वो है ताड़ का पेड़। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ताड़ का पेड़ यानी कि पाम ट्री। और बात करें आरबीआई की तो इसकी स्थापना हुई थी 1935 में और फर्स्ट गवर्नर ऑफ आरबीआई जो थे दोस्तों वो थे ऑसबोर्न स्मिथ जो कि अंग्रेज थे। और बात करें पहले भारतीय गवर्नर आरबीआई की दोस्तों वो थे C D Deshmukh. Next question है, हमारे सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो आपको बताना है। ऑप्शन है बुध, बृहस्पति, पृथ्वी या फिर मंगल। तो दोस्तों सबसे छोटा जो ग्रह है वो है मरकरी यानी कि बुध। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और बात करें बड़े की तो वो है दोस्तों बृहस्पति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? तो दोस्तों काफ़ी आसान प्रश्न है, क्रिकेट का जो जन्मदाता है वो कौन सी कंट्री को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है इंग्लैंड को। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों इंग्लैंड ने जहाँ जहाँ शासन किया यानी कि जो जो कंट्रियाँ इंग्लैंड की उपनिवेश थी दोस्तों वहाँ पर क्रिकेट की शुरुआत हुई, भारत भी उनमें से एक था।
Next question है, आईपी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों आईपी जो है यह कंप्यूटर से संबंधित टर्म है। तो आईपी का जो पूरा नाम है वो है इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा। आपने सुना होगा टीसीपी आईपी जो होता है ये प्रोटोकॉल होता है। टीसीपी की फुल फॉर्म होती है transmission control protocol. Next question है दोस्तों, हैजे के टीके की खोज किसने की थी? आपको बताना है। ऑप्शन है Banting, Paul Muller, Robert Koch या फिर आइजक मैन। तो हैजे के टीके की खोज जो करी गई थी वो करी गई थी दोस्तों रॉबर्ट रॉबर्ट कोच के द्वारा। तो ऑप्शन इसका जो सी है वो सही हो जाएगा, रॉबर्ट कोच के द्वारा हैजे के टीके की खोज करी गई थी। और दोस्तों बेंटिन जो थे इनके द्वारा इंसुलिन की खोज करी गई थी। पॉल मुलर जो थे इनके द्वारा डीडीटी की खोज करी गई थी। और जो आइजैक मैन थे इनके द्वारा दोस्तों जो बेरी बेरी की बेरी बेरी जो रोग होता है विटामिन बी की कमी से दोस्तों, तो उसकी चिकित्सा की खोज जो थी वो आइजैक मैन ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है। तो दोस्तों जो टीचर डे है भारत में वो मनाया जाता है पाँच सितंबर को। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पाँच सितंबर। और बात करें दोस्तों वर्ल्ड टीचर डे की, तो वो फाइव अक्टूबर को मनाया जाता है वर्ल्ड टीचर डे। और बात करें एक और डे होता है वर्ल्ड लिटरेसी डे, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस जो होता है वो मनाया जाता है दोस्तों आठ सितंबर को। तो ये तीन डे हैं, इससे संबंधित इनमें कन्फ्यूजन होता है, तो मैंने आपको बता दिया फाइव सितंबर को जो इंडियन टीचर डे होता है और वर्ल्ड टीचर डे फाइव अक्टूबर को और एट सितंबर को international literacy day. Next question है, शतरंज खेल के बोर्ड में कितने खाने या फिर वर्ग होते हैं? दोस्तों आपने खेला होगा शतरंज जिसे चेस कहा जाता है। तो दोस्तों चेस में जो वर्ग बने होते हैं वो बने होते हैं सिक्सटी फोर। ऑप्शन डी सही हो जाएगा सिक्सटी फोर। भारत के प्रसिद्ध चेस खिलाड़ी हैं दोस्तों विश्वनाथन आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो आपको बताना है दोस्तों माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। ऑप्शन आपके सामने है। माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों शक हो जाना। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, शक हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा रंग शांति का प्रतीक माना गया है? येलो, सफ़ेद रंग, भगवा रंग या फिर हरा रंग। तो दोस्तों जो शांति का प्रतीक माना जाता है वो माना जाता है व्हाइट कलर को। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, व्हाइट कलर। येलो जो है दोस्तों यह मानसिक समृद्धि या फिर बौद्धिक योग्यता से संबंध रखता है, जो पीलो पीला कलर होता है। और हरा जो है दोस्तों ये तो आप सभी जानते हैं, इसको भी दोस्तों जो सफ़ेद हो गया यह शांति और प्योरिटी का प्रतीक है। और हरा रंग जो है यह आप बोल सकते हैं एक प्रकार हरियाली या फिर शांति के सेंस में भी इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? आपको बताना है। दोस्तों गौतम बुद्ध जो थे वो आ, उनके बचपन का नाम आपको बताना है। ऑप्शन है गौतम, अर्जुन, सिद्धार्थ या फिर बुद्ध। तो गौतम बुद्ध के जो बचपन का नाम था वो था सिद्धार्थ। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सिद्धार्थ। दोस्तों गौतम बुद्ध जो थे इनको बात करें इनके जन्म की तो इनका जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ बीसी में इनका जन्म हुआ था और इनके जो पुत्र थे उनका नाम था दोस्तों राहुल। तो ये है जो बौद्ध धर्म है उन बौद्ध धर्म जो थे उसके संस्थापक हैं गौतम बुद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता कौन हैं? तो दोस्तों जो वंदे मातरम है, जो राष्ट्रगीत है, ये किसके द्वारा लिखा गया है या फिर इसके रचयिता कौन है? तो वो है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और इससे जुड़ा एक महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बताता हूँ। बात करें पहली बार जो राष्ट्रीय गीत था यह जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में गाया गया था दोस्तों। अठारह सौ छियानवे में राष्ट्रीय गीत गाया गया था और इसके जो अध्यक्षता करी थी, जो अधिवेशन थे इसकी अध्यक्षता करी थी रहमतुल्ला सयानी ने और ये जो अधिवेशन हुआ था वो कोलकाता में हुआ था। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था? दोस्तों आपको पता है जो अगर किसी भी चीज़ में कोई सुधार या फिर कुछ भी करना हो तो उसके लिए संशोधन किया जाता है। तो भारतीय संविधान में पहला संशोधन हुआ था वो हुआ था 1951 में। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। इसके तहत दोस्तों पहली जो अनुसूची थी वो जोड़ी गई, सॉरी नौवीं जो अनुसूची थी, मूलतः संविधान में आठ अनुसूचियां थी और जो नौवीं जो अनुसूची है दोस्तों यह पहले संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई थी 1951 में। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो दोस्तों ऑप्शन है, काफ़ी आसान प्रश्न है, सबसे प्राचीन जो वेद है वो है ऋग्वेद। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है दोस्तों। और बात करें जो अथर्ववेद है इसमें जादू और अंधविश्वासों का वर्णन है। सामवेद को दोस्तों संगीत का जनक कहा जाता है और दोस्तों यजुर्वेद जो है ये कर्मकांड का प्रधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार कौन सा है? तो आपको बताना है भारत का सबसे बड़ा जो मिलिट्री अवार्ड है वो कौन सा है। ऑप्शन है वीर चक्र, परमवीर चक्र, अशोक चक्र या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बड़ा जो मिलिट्री अवार्ड है वो है परमवीर चक्र। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और बात करें इसकी, इस पुरस्कार की दोस्तों, तो इसकी स्थापना करी गई थी 26 जनवरी 1950 को करी गई थी। इससे पहले ब्रिटिश समय में दोस्तों जो हो सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार होता था वो होता था विक्टोरिया क्रॉस। और स्वतंत्रता के बाद जब इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है अस्तित्व में आया तो परमवीर चक्र भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार बना और इसको पाने वाले प्रथम भारतीय थे दोस्तों मेजर सोमनाथ शर्मा, जो कि हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले से संबंध रखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो काफ़ी आसान है दोस्तों, गूगल, याहू और बिंग जो हैं ये सर्च इंजन है, लेकिन इंस्टाग्राम नहीं है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस भारतीय राज्य को मसालों का बगीचा कहा जाता है? दोस्तों मसालों का बगीचा जो कहा जाता है वो कहा जाता है केरल को, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। केरल में कौन सी पहाड़ियाँ हैं दोस्तों? तो केरल में इलायची की पहाड़ियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो वोटर हैं वो हैं हमारे देश भारत में, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, भारत। और भारत की बात करें दोस्तों तो पॉपुलेशन के हिसाब से दूसरा सबसे बड़ा देश है। नेक्स्ट है, सुबह का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? तो बात करें सुबह के तारा या फिर भोर का तारा या फिर शाम का जो तारा है दोस्तों वो कहा जाता है शुक्र ग्रह को। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, शुक्र। पृथ्वी की बहन जो है वो भी शुक्र को कहा जाता है। और बात करें दोस्तों सबसे हॉटेस्ट प्लेनेट की तो वो भी शुक्र ग्रह ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिकों के अनुसार विटामिन डी का प्राकृतिक स्रोत क्या है? दोस्तों विटामिन डी का जो प्राकृतिक स्रोत है वो है सनलाइट, यानी कि प्रातः की धूप। ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा। वैज्ञानिकों के अनुसार विटामिन डी का जो प्राकृतिक स्रोत है वो है प्राकृतिक सॉरी विटामिन डी का जो प्राकृतिक स्रोत है वो है प्रातः की धूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन होता है? दोस्तों सोयाबीन जो होती है इसका सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वो होता है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन बी सही हो, ए सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। और बात करें सोयाबीन की दोस्तों तो सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों यही था आज की वीडियो में। कैसी लगी आपको आज की video? Thanks for watching, God bless you all.